अब कोई लोग कहते हैं कि वहां से चार साल के बाद आओंगे यहां लोग आतंगवाती हो जाएंगे कि कितने फोजी आतंगवाती हो जाते हैं इस डिटायर होजने के बाद आते हैं पंदा साल करने के बाद आते हैं कोई फोजी आतक कोई आतंगवाती मिला इस तमय देश में अगनीपत योजना एक राजनीतिंग मुद्दा बनता चला जा रहा है दरसल जब से केंद सरकार ने अगनीपत योजना को लांच किया उस बार से उस दिन से पूरे देश में अगर बात के लिए बिहार को लेकर उत्तर प्रदेश या अन्य सहरों में तो वहाँ पर धरना प्रदसन योजना दरसल हो गया हमें साथ इस खास बातचीत में अगनीपत योजना के बारे में उन जो भटके हुए यूवा उनको बताने के लिए मौजूद है रेटायर्ड स्थानिक MP3 पाड़ी जिन से खास बातचीत करेंगे और ये बताएंगे जो उन यूवाओं को कि आखि लिए जो चार साल की योजना है कितनी फायदेमंद है यूवाओं के लिए तो आपका जो राजनीट से दूर रखना जाए है लेकिन राजनीतिक इस वक्त कुछ आइसी हो गई है कि जैसे एक समय कांग्रेस के खिलाफ पूरा भारत की जितने राजनीतिक दल थे सब थे उसी तरह से आज भाजपा के खिलाप जितने राजनेतिक दल हैं वो है उसके सब हैं तो उनको भाजपा के हर नीत में हर बात में कुछ ना कुछ कहना है कुछ ना को तोड़ फोड़ करके एक बदनाम करने की साजिस हमें समय आती है वरना यह अगनिपत जो है यह मैं तो कर रहा हूँ कि हर आदमी के लिए जरूरी जो आदमी प्रहा लिखा हो जो आदमी कुछ करना चाहता हो उसके लिए हर आदमी के लिए जरूरी पहले अगनिपत पर चलके आईए तब फिर देश में चलिए देश के लायकात तब बनेंगे क्योंकि आदमी को बच्चे को अमसासन सिखाती दिराष्ट भक्ती सिखाती बेमानी लुच्चई गुंड़ाई नहीं सिखाती चोरी चमारी नहीं सिखाती तो अगनिपत तो मेरे हिसाब से तो हर बच्चे के लिए जरूरी होना चाहिए आज संसार के कई तमाम देशों में इस तरह यहां तक इंग्लेंड के बासा को जो इंग्लेंड का राजकुमार है तो उसको भी अगनिपत की तरह फोज में सर्विस कमांडर की सेवा के देनी पड़ती और हमारे देश के हर बच्चे को चाहिए आज आज देखे आज रूस और यूक्रेन का युद्ध हो रहा अगर यूक्रेन का हर आदमी हथियार चलाना ना जानता होता तो आज इतने दिन रूस से वो नहीं लड़ सकते थे बड़ी बात कही है आपने तो मैं तो कहता हूँ कि देश हित में आपने हित की बात नहीं कहा हमारे हमको कौन खत्रा देश हित में अगर वह जरूँत पर जा तो हर आदमी को हथियार चलाना आना चाहिए हर आदमे को हमसार्शन में रहना चाहिए कोई लोग कहते हैं कि वहां से चार साल के बाद आवेंगे तो यहां लोग आतंगवादी हो जाएंगE कि इतना है कि यहीं पंदा साल तक कोई आतंगवादी मिला मैं इस बिशय में तो बिल्कुर भाई सरकार के साथ हूँ मैं तो चाहता हूँ कि हर बच्चा हाँ यतना है कि जैसे चार साल का उसका टाइम होता हुए आगे इन पत्थवालों का तो चार साल की जगे पर दो साल उसके कम कर दिये जाए कि जैसे वो 26 साल को हो गया आप मालीजिए लड़के अगनीपत में अगनीवीर बनकर सामिलो सकते हैं यह ठीक है बहुत अच्छी बात है भाई देखिए काफी पैसा जितने दिन 4 साल सर्फा सर्भिस करें घो तो 6 महीने तो basic training होती फोज़ोलों की तो 6 महीने के basic training के बाद sch Toraji बना तिया जायो का आर्मी परसुन मना तिया जा वो वो जितने अच्छा चार साल के बाद वो आवेंगे तो उनको तस बारा लाक रुपए करता मिल भी जाएका इंकम टैक्स फ्री होगा उसमें चाहिए गवर्मेंट को कि अगर कोई बच्चा अपना रुपया जमा करना चाहता है इंवेस्ट करना चाहता तो उसको कुछ थो भी सिजया इंवेस्ट को आधा पर्षंट बढ़ा के दें दिया जाता है तो इस बहना को थो इंपे योवा के लिए क्या कहनां के लिए कह लिफ्ट में अंके लिए उनकी जप्राइफ़ा हैं वो युवाओं को भटकाने के लिए देखिए हमारे देश में राजनीत नहीं के राजनीत हो गई एक ब्यापार ये राजनीत में लोग राजनीत के अपना पैसा इन्वर्स करते हैं युवाओं को भटकाने के लिए युआ इसे नहीं कोई दर के चला जाता कोई दिल्ली चला जाए कोई बांबे चला जाए कोई इवाई इस तरेक नहीं उसमें 30-30-40-40 साल के लोग देखे पकड़े गए अब कहने के लिए बुसर पहन के कोई भी चला जाए हम नहीं मानते हैं अच्छा हर जगे राजनीत कहीं रही कुछ ना कुछ हर विभाग में है कुछ हमारे डिटायर फोजी आपसर्स फोजी जावान या या डिटायर फोजी लोग हैं इनके साथ हैं वो भी पैसे लेकर मेरे समझ नहीं पाए लोग राम की बात समझ नहीं पाए लोग इसा मसी की बात समझ नहीं पाए लोग हजर मुहम्मद साहब की बात हमारी बात क्या समझेंगे जिसको जो कुछ करना करें ना करना ना करें लेकिन गवर्मेंट को चाहिए जया सक्ति से पेस आवे और आईसा कि ने supporting नहीं चलएगा और शरकार की contro किसी की बात की नई राजनीत किसी मचे भाट की नहीं है पर्यवार बादी राजनीत हो गई राजाओं की राजनीत हो गई खर्म आप राजाओं की राजनीत पुर्य थी स्तारपितना है कि यस राजनीत क्टी ही है कहां रह गई राज नीद whisper ऑपर एक गर की राज नीदिक है किदनी पार्टिया ये एक घर से संचाली सोती इन एक घर की राज निद म्हीं चले कि खाली को बहुत बड़ाएद एक चोटी चोटी राज इसे घंक कर हजारों लगान सब तो सबको तो तोर के भारत बनाए गया, तो अब वो बात संबह नहीं कि भारत एक घर की राज़िसे चले और लोग यहीं चाहते कि जो हम चाहें हैं, वही हो, ऐसा होना ना मुर्ज़की. चलुक हो जायेगा अपने देश की सेवा के लिए 24 घंटे करत रहेगा अगर वक्त जरूरत कोई जरूत पढ़ी तो वो भी अपने देश के लिए लड़ सके कि हर आदमी भाउजी होना चाहिए अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपको सबसे पहले राष्ट भक्ति होनी चाहिए आपको राष्ट के लिए अपने समर्पित करना चाहिए अगर आप राष्ट के लिए न लाश सवाल आप से है पूरा सपोर्ड है आपको अगनी पत्योजना का बिल्कुल बिल्कुल 100 प्लस 100 प्लस परसेंट सपोर्ड है आप मिलेटरीम नहीं है देखिए सुनिए अगनी पत्य पर चलने के लिए इतना ज़रू मैं इतना कहूंगा कि आज सिर्फ फाउजी ही सर्वि अगना लेकर चले गए होते हैं फाउज की ही बदोलत आज देख हमारा देख है वरना इसस बेंच-बाज के पता हैं कहां गए होते हैं कितने लोग एसी में बैटकर सभिस करते हैं एक फाउजी से पूंचिए नेफा लड़ाक में का हो रहा कैसे क्या हो रहा तो स्रेवा देश स्रेवा अगर करनी है तो फोजी होना जरूरी है चलिए भूब धन्दबार आपका तो यह हमाई साथ एम्बीते पारड़ी जीद हमने खास बाच्चित की यूपी ट्यूवी के लिए स्विवोंस दिखते